नमस्ते, Virasat में आपके एक बार फिर स्वागत बा। Virasat मॉरिशस ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन और आप्रवासी घाट के मिला जुला सहयोग से प्रस्तुत करल जाला। आज हमने देश के मॉरिशस के एगो ऐसन सांस्कृतिक धरोहर पर बतियाब जा जोन हमने के पूर्वज के देन ह और जेके हमने Ugaadi नाम से जानेला जा। Ugaadi हिंदू समुदाय खातिर नवा बरिस के एगो दिन ह जब हमने के हिंदू कैलेंडर जोन ह उ बदलेला। लेकिन मॉरिशस में जिसे जानेला हमने के पूर्वज लोग भारत के अलग अलग प्रांत से आ रहलन जा और ई दिन हमने के जोन तेलुगु समुदाय हवन जा उ लोग अपन तरीका से बहुत ही विशेष रूप से Ugaadi पर्व मनावेलन जा। तो आज देखब जा कि Ugaadi पर्व के पीछे कौन महत्व है और ई पर्व कैसे प्रकृति से जुड़ल है, कैसे ई एगो बहुत ही सांस्कृतिक बहुत ही समृद्ध धरोहर है और सदियों से ई चलले आवता, पीढ़ी दर पीढ़ी ई चलले आवता और आवे होला कितने पीढ़ी तक ई जन पर्व बा उ बहुत ही उत्साह और बहुत ही धूमधाम के साथ मनावल जाए। आज के हमनी के मेहमान श्री बलराज पेंटाया हमनी के Ugaadi पर्व के बारे में स्पष्टीकरण दियन और ई भी बोलियन कि ई जन पर्व ह उ जब उ छोटा रहलन त कैसे मनावल जात रहल और समय के साथ ई कैसे बदलले आवता और विशेष रूप से ई देखब जा कैसे ई सांस्कृतिक धरोहर जौन एगो पर्व के रूप में मनावल जाला उ प्रकृति के अलग अलग संसाधन से बहुत ही करीबी के साथ जुड़ल ह और हमने देखब जा कि कैसे जौन Ugaadi पर्व ह उ सांस्कृतिक धरोहर के साथ साथ सांस्कृतिक मूल्य से बहुत ही घनिष्ठता के साथ जुड़ल है। श्री पेंतया जी, हमने के ई बतावा कि Ugaadi पर्व जोन ह उ तेलुगु समुदाय खातिर कौन महत्व रखेला?
Ugaadi तेलुगु समुदाय के लिए एक नया युग है, साल के आरंभ है। तो उस दिन का करीला सा फजीर के बहुत सवेरे उठ के स्नान करीला सा। स्नान के बाद अपन पूजा गदी में सब परिवार समेत पूजा करीला सा। उसके बाद जाइला सा मंदिरम। हाँ, हुआ से सब अपन परिवार लोग से मिल के, खास तौर पर हमनी के पूर्वज लोग से मिल के, लोग के आशीर्वाद लेके तब दिन के जाब से सब अपन परिवार लोग संग मिले।
खास Ugaadi का है, उसी दिन रामनवमी शुरू होला हमनी के। तब का करीला सा, दिन भर राम के जप में लगल रहिला सा। उसी दिन से दस दिन के व्रत रखिला सा। उस व्रत के दौरान रोज शाम के जायला सा मंदिरम और हुआ भजनम के तैयारी करीला सा। तब महारामा भजनम के प्रबंध होला। इस साल पंद्रह तारीख के हमनी महारामा भजनम मनाब सा मॉरिशस तेलुगु महासभा के प्रांगण में।
हमने के पूर्वज द्वारा हमने के देश मॉरिशस में Ugaadi आना गल रहल एगो सांस्कृतिक धरोहर के रूप में। त उस समय के Ugaadi जब आप अ, जोन दिखले हवा और आज के समय में जोन Ugaadi होवेला ओकर बीच कौन अंतर बा, ई हमनी के बतावा।
ये बहुत अच्छा प्रश्न पूछला। Ugaadi काल की बात नहीं है। गत साल हमनी सिक्सटी इयर्स मनैली सा Ugaadi जब से मॉरिशस में राष्ट्रीय संस्था में मनाइला सा। पर उससे पहले हमनी के एगो पूर्वज रहल श्री गुनैया उत्तू, जोन अपन गैलन शिक्षालय भारत देश में, हुआ से लौट के आल अपन शिक्षा लेके, तब इसके प्रचार करलन। तब उसी वक्त से हमनी के सब जन सभा में, संस्था में, बैठका में शुरू होल Ugaadi मनाए के। उस वक्त खाली हमनी के मंदिरम में, बैठका में मनावत हली सा Ugaadi, राष्ट्रीय स्तर पर नहीं मनावल जाता हल। खाली होल जब हमनी के पंडित गुनाया उत्तू आल हमनी के समझैलक, तब हमनी समझली सा हमनी के तेलुगु समुदाय के नया साल है। तब शुरू कर ली सा राष्ट्र स्तर पर मनाए के Ugaadi बहुत धूमधाम से, बहुत खुशी से मनाइला सा। आज देखबा Ugaadi के सेलिब्रेशन शुरू हो गल पंद्रह दिन पहले। सजावट सब नया चीज डालीला सा, हमनी खूब मनाइला सा, सगरो जाप सा स्तर स्तर पर मनाइला सा का हमनी के सभा में और स्थानीय स्तर पर।
जब आप छोटा रहला त तोहर माँ बाप, तोहर दादा दादी, नाना नानी, उ लोग के आप कैसे ई जौन पर्व ह उ मनावत दिखले हवा और आप एकर में कैसे शामिल होवत रहला?
जब हम छोटा रही हमनी के घर पर परिवार के साथ बहुत धूमधाम से, बहुत खुशी से तैयारी होता हल। एक सप्ताह पहले से नयापन लावत हली सा घर में, साफ सुथरा करत हली सा, नया नया कपड़ा हमनी के माँ बाप लोग खरीद के देवत हन ताकि Ugaadi के दिन ये सब इस्तेमाल करब सा। आज ई नयापन जौन आल बा हमनी के बहुत अवसर देवता Ugaadi के और अच्छा तरीका से मनाए के।
युगादी पच्चड़ी जोन ह उ बुझाता ई पर्व में एगो विशेष महत्व रखेला। त हमनी के ई समझावा कि ई युगादी पच्चड़ी उ बनेला कैसे, कौन कौन सामग्री से और एकर पीछे अर्थ का ह?
Ugaadi पच्चदी इस पर्व के लिए बहुत महत्वपूर्ण बा। ई बनेला छः गो तत्वों से हमनी के जौन अनुभव देवेला। पहला इमली, जौन इसे बोलीला सा घिन जैसे लगेला, इमली इमली चखीला सा त आम से बनेला, काहे के आम खाएला सा त आश्चर्य हो जाएला सा। और उसने नीम के पत्ता, नीम के पत्ता सब कोई जानीला सा चखे के कितना कम स्वाद देवेला। उसी तरह थोड़ा सा मिठास डालीला सा, खुशी के माहौल है। और मिर्च भी डालीला सा। मिर्च का है हमनी के रोज़ के जानीला सा, जैसे खुशी मनाएला सा कोनो बखत होला हमनी खिसिया जाएला सा, तब बाद में हमनी नमक डालीला सा ताकि वो हमनी के स्वाद दे नमक के। अब काहे महत्व है ई हमनी के समझावेला सब एक ही तलाजू में चाहे रहे के सब पारे ही डालीला सा, ना कोई कम ना ज़्यादा, क्योंकि है सब जोन हमनी महसूस करीला सा हमनी के रोज़ के ज़िंदगी में हमनी के समझावेला चाहे सब एक्सेप्ट करे के, सब ई हमनी के समझावेला कैसे ज़िंदगी जिए के।
Ugaadi जोन ह जैसे आप हमनी के समझावत हवा, बरिस में एगो बड़ा दिन रहल, नवा बरिस शुरू होवत रहल, त ई दिन पहनावा कैसन रहल, बड़ा से लेके छोटा ले, और फिर तोहरा के खान पान जोन रहल उ कैसन रहल, कौन कौन मिठाई रहल आपके ई पर्व के अंतर्गत जोन आवत रहल। और आज तक हमनी जब युगादि के बात करीला जा त ई सब जोन पकवान, ई जो जोन पहनावा बा, ई सब याद आवेला हमनी के, एकर बारे में थोड़ा हमनी के बतावा।
अच्छा बोलला, उस समय गरीबी के समय रहल, हमनी के पास उतना पैसा भी नहीं रहल कि हमनी जब से बड़ा बड़ा कपड़ा खरीद के पहने। उ कपड़ा हमनी के माता पिता लोग बना के हमनी के पहनावत हलन जा। और का करत थली सा, उसी में खुशी रहल, काहे के उस समय के कपड़ा हमनी के पूर्वज जैसे भारत देश में जैसे पहनावा होता हल, हवे तरह के कपड़ा पहनत हली सा। अभी थोड़ा पैसा हो गल बा तो देखब सब तरह के कपड़ा पहनीला सा। उस समय बहुत खुशी रहल, रंग बिरंगे के कपड़ा रहल और बहुत ए, भारत जैसे कपड़ा रहल, भारतवासियों के जैसे कपड़ा पहनत हली सा। सब जन बड़ा आदमी लोग रहल, हमनी की नाना नानी दादा दादी माता पिता लोग, वो लोग साड़ी कुर्ता पैजामा और लड़का लोग कुर्ता पैजामा सब जोन पुरुष लोग रहल और हमनी के जोन ए, छोकरी और नारी लोग रहल साड़ी पहनत हलन सा। हये हमनी के ट्रेडिशनल कपड़ा रहल और हरमेश रंग बिरंगे के कपड़ा रहल, हवे हैं मैं हमनी के खुशी रहल।
युगादि के अंतर्गत दिन भर में फजीर से लेके सांझ तक आप लोग की जोन गतिविधि है, अनेक गतिविधि है वो दिन, त एकर बारे में हमनी के बतावा, हमनी के बोला कैसे ई एगो खुशहाली के एगो दिन है, बहुत खुशहाली के दिन, और साथ में आप लोग कितने गतिविधि, कितने व्यस्तता के बीच ई गतिविधि चलावेला जा।
अब के समय में Ugaadi के दिन सवेरे उठिला सा, पूजा पाठ में लगल रहिला सा, सब कलिते तैयारी हो जाला। हमनी के नारी लोग, बेटी लोग मुगु यानी कि रंगोली सजा देला सा हमनी के प्रांगण में। हमनी तोरणम से यानी कि आम के पत्ता से सगरो हमनी के आंगन में घर में तोरणम डाल देला सा। तब उसके बाद निकल के जाइला सा मंदिरम मंदिरम पूजा के समय हो जाला, तब वहाँ से मिठाई बांटीला सा, पचदी बांटीला सा।
हुआ से हो जाला तब शुरू करके जाइला सा परिवार लोग से मिले। और अब के समय में हमनी के राष्ट्रीय स्तर पर हमनी के कल्चरल शो जन बोलीला सा Ugaadi के संदर्भ में होला। तो हमनी सब कोई सब परिवार मिल के जाइला सा राष्ट्रीय स्तर पर कल्चरल शो देखे। मंदिरम में पूजा के बाद अंत में एगो बहुत महत्व कार्यक्रम होला, ओके बोलीला सा पंचांग श्रवणम। बहुत महत्व है, हम सब कोई के बोलब थोड़ा समय निकाल के पंचांग श्रम श्रवणम सुने के। काहे खातिर उस दिन हमनी के सब कोई के जनावल जाला कौन चीज हमनी के एक बरिस में कौन चीज होई होला बा, कौन सब हमनी के प्रिकॉशन ले चाही और कौन चीज सकब से शुरू करे आरंभ करे हमनी के लिए अच्छा रही। तो बहुत महत्व है कि हमनी पंचांग श्रवणम सुनब सा।
श्री पेंतया जी, Ugaadi के ई जौन पर्व ह हमनी के पूर्वज लोग के एगो सांस्कृतिक धरोहर ह। उ लोग ई सांस्कृतिक धरोहर ई देश में लेके अइलन जा और पीढ़ी दर पीढ़ी ई चलले आवता। और आज के समय में हमनी के जौन युवा पीढ़ी बा उ लोग के आप बहुत अ, स्पष्ट रूप से बतैला कि Ugaadi कैसे मनावल जाता रहा आगे, एकर महत्व का ह और कैसे चाहेला एके आगे तक चलावे के, जिंदा रखे के। ई सब जानकारी खातिर जौन व्यक्तिगत अनुभव आप हमनी संगे बांटला, बहुत धन्यवाद। आज के ई कार्यक्रम में हमने देखली जा कि एगो पर्व एगो जन समुदाय, एगो समाज, एगो देश खातिर कितना ज़रूरी है। पर्व हमने के सांस्कृतिक धरोहर के गिनती में आवेला और ई पर्व के ज़रिए कितना अनेक अनेक बात के ख्याल रखल जाला, जेकर से हमने के अलग अलग अमूर्त सांस्कृतिक Virasat बरकरार रहेला। ई कार्यक्रम के अंतर्गत देख ली जा। आप सब कोई के Ugaadi के बहुत बहुत शुभकामना। कार्यक्रम के ध्यान से देखला, पसंद करला। धन्यवाद। नमस्ते।